अगर आप इस चैनल पर नए है और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बैल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारी नोटिफिकिशन सबसे पहले मिलती रहे फ्रेंट्स अगर आप टीचिंग लाइन से हैं या देश की किसी भी कौने से टीचिंग लाइन से जुड़ी हुई बड़ी खबरे पाना चाहते हैं तो आज ही आपका अपना चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए तो फ्रेंट्स आज की इस मौर्णिंग नीज में मैं आपके लिए काफी इंपोटेंट खबरे लेकर आया हूँ जैसा कि आपने टाइटल में देख लिया होगा उसी के बारे में हम बात करेंगे तो फ्रेंट्स जैसा कि आपको पता है कि कुछ टाइम पहले हमारा एक क्वीज हुआ था और इन्वार्मेंटल पॉलुशन के बारे में एक स्पीज थी जिसमें जोती और सोनम ने पार्टिसपेट किया था फाइनल के लिए और उनमें से जो जोती थी वो विनर थी हलाकि सो पैले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अब हम एक मतलब बड़े लेवल पे ऐसा क्वीज करने वाले हैं जिसमें मतलब कोई भी केंडिडेट पार्टिसपेट कर सकता है कहीं से भी पार्टिसपेट कर सकता है लेकिन वो स्टूडेंट होना चाहिए मतलब एक टीचर सकता है अच्छी स्टूडा करने होगा जब टाइम आपको बताया जाएगा उस टाइम वो सेंड करनी होगी तो तो उसमें क्या है जो speech मुझे मतलब हम हमारी जो team है उनको अच्छी लगेगी तो 10 जो top 10 speech होंगी वो ली जाएंगे फिर उनके बीच में हम competition कराएंगे मतलब round के हिसाब से जैसे पहले top 5 में से 2 निकाले जाएंगे मतलब 5 में से top 2 निकाले जाएंगे फिर 4 पहुंच जाएंगे 4 में से 2 होंगे फिर 2 में से 1 एक winner decide होगा तो इस टाइप से होगा तो उमीद करता हूँ कि आप लोग इसमें जादा से जादा पार्टिपेट करेंगे तो इसके बाद जो ही केंडिडेट से इनोंने मतलब पार्टिपेट किया इन दोनों को छोटा छोटा जोबी प्राइज दिया गया वो प्राइज के बाद इनोंने एक छोटी से स्पीस दिया है तो वो पीस भी आप देख सकते हैं Good morning everyone, myself is Sonam from Starling and myself is Jyoti from Starling and now we want to say thanks to Harbir sir and Starling Institute for gave us that big opportunity and I couldn't win the competition but I am very happy for my friend Jyoti, she deserved that and next time I will give my 100% and will come with a new energy. I am also very happy because I won and that competition was very close. Thank you everyone, especially my cousin brother Ankit who supported me and I want to say best of luck to my friend for a next time. Thank you.